Season four episode five start होता है और हमें वॉल्टर तेज़ी से गाड़ी चलाता हुआ दिखता है। वो सॉल को कॉल करता है और उसे बोलता है कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो मेरी फैमिली को तुम्हें सब पैसे दे देने हैं। वो उसे बोलता है कि तुम कुछ भी करो, पर ये काम तुम्हारा हो जाना चाहिए। अब ये जो सीन है, ये हमें दिखाया गया है क्योंकि जेसी उसे नहीं मिल रहा तो अब वो गस के पास जाने वाला है और गस को कन्फ्रंट करने वाला है। और फिर अगर वह चीज़ें कुछ बुरी हो गई तो फिर उसकी फैमिली उसे नहीं देखने वाली, इसलिए उसने सॉल से ये अरेंजमेंट करवाई हुई होती है। फिर वो लॉस पोलोस पहुंच जाता है। लॉस पोलोस की जो एक्टिव मैनेजर होती है उससे वो बात करता है। वो बोलता है कि मुझे गस से मिलना है। फिर वो बोलती है कि गस यहाँ नहीं है। वॉल्टर बोलता है कि गस की गाड़ी तो बाहर ही खड़ी है, मैं यहाँ वेट करूँगा, उसे बोलो कि मुझे कुछ काम है, मेरा नाम उसे बताओ वॉल्टर। फिर वो अंदर जाती है और अपना काम करने लग जाती है। वॉल्टर जब बैठा हुआ होता है तब उसको Mike को कॉल आता है। Mike उसे पूछता है कि तुम क्या कर रहे हो। वॉल्टर पूछता है कि जेसी कहाँ है। Mike उसे बोलता है कि आज जेसी मेरे साथ ही है। फिर walter Mike को जेसी को फ़ोन देने के लिए बोलता है। जेसी जब फ़ोन उठाता है तब वॉल्टर उसे बोलता है तुम कहाँ जा रहे हो, तो जेसी को वो मालूम नहीं होता। जेसी बोलता है कि हम नॉर्थ की तरफ बढ़ रहे हैं। फिर Mike फ़ोन रख देता है। वॉल्टर जब मैनेजर को काम करते हुए दिखता है तो वो डायरेक्टली अंदर चला जाता है। उसे लगता है कि गस अंदर ही है। जब वो देखता है तो गस अंदर नहीं होता। जेसी Mike से पूछता है कि तुम ये कहाँ मुझे लेकर जा रहे हो। उसे लग रहा होता है कि Mike अब उसे मार देने वाला है, इसलिए वो कीस पॉकेट से निकालता है और उसको हाथ में रखता है, यानी कि जब वो उसे मारना है तो वो उसे इंजर कर सके। वो उसे बोलता है कि अगर तुम मुझे मारने वाले हो तो ठीक से मारना, वरना मैं भी तुम्हें बहुत ही इंजोर कर दूंगा। फिर वो एक साइड पर जाते हैं वहाँ जहाँ कोई भी नहीं होता। फिर Mike अपने ट्रंक में से एक शवल निकालता है। जेसी भी कार से उतर जाता है। जेसी को लगता है कि अब वो उसे मारेगा ही, पर Mike सीधा निकल जाता है। Mike एक जगह होती है जो अंडरग्राउंड एक बॉक्स की तरह, वहाँ से पैसे निकालता है और फिर वो पैसे गाड़ी में रख देता है। जेसी और वो दोनों फिर से गाड़ी में बैठकर आगे चले जाते हैं। Mike उसे बोलता है कि हमें और भी बहुत बार ऐसा करना है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया है हैंक और उसका फ्रेंड। वो केस पर डिस्कस कर रहे होते हैं कि ये जो तुम्हारा हाइजनबर्ग है ये वही है। फिर हैंक उसे बोलता है कि मुझे उसे पकड़ना था, जो हमने पहले पकड़ा था वो पैसों के लिए अंदर बाहर जाता रहता था, यानी कि बैजर जब पकड़ा गया था तब वॉल्टर और जेसी ने सॉल को पैसे देकर किसी को पकड़वाया था। वही होता है जो पैसे देकर अंदर बाहर जाता रहता है जेल से। फिर हैंक का फ्रेंड उससे पूछता है कि जहाँ मर्डर हुआ था उस साइड से हमें बहुत सारे फिंगरप्रिंट्स, रेसिड्यू, किलर की रेसिड्यू वगैरह सब मिले हैं।
तो वो बोलता है कि तुम किसी को जानते हो जो ये कर सकता है, जो इस ड्रग्स में है। फिर हैंक उसे बोलता है कि एक बैजर है जिसको मैं जानता हूँ और एक जेसी है, पर जेसी और मेरी हिस्ट्री है तो मैं इसका कुछ भी नहीं कर सकता। फिर उसका फ्रेंड उसे स्केच दिखाता है। गेल को मारने जब विक्टर आता है तो विक्टर का ही स्केच लोगों ने उन्हें बताया हुआ होता है, तो वो स्केच वो हैंक को दिखाता है। नेक्स्ट जब पैसे लेने जाता है Mike, तब जेसी गाड़ी के बाहर खड़ा रहता है। जेसी Mike से पूछता है कि अगर मैं तुम्हें गार्ड करने वाला हूँ तो मेरे पास भी गन होनी चाहिए। और Mike उसे बोलता है कि तुम्हें कुछ भी ज़रूरत नहीं गन की, और तुम्हें ऐसे मुझे गार्ड भी करना नहीं है। जब वो कार में होते हैं तब जेसी बहुत ही बोर हो रहा होता है। वो फिर Mike से बोलता है कि तुम ये जो सब कर रहे हो ये मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो। मैं भी जब सप्लाई चेन चलाता था तो मैं भी यही करता था, बहुत जगह में ड्रॉप, पैसों का ड्रॉप होता था और मैं वहाँ से लेकर आता था। इसे हम पकड़े नहीं जाते और अगर किसी ड्रॉप पर रेड पड़ी तो बहुत सारे पैसे हमारे नहीं पकड़े जाते। जैसे बोलता है कि मुझे भी एक आदमी चाहिए होता था जब मैं ऐसे जाता था, तो Mike उस पर चिढ़ जाता है और बोलता है मेरे पास भी एक आदमी था पर तुम दोनों ने उसे मार दिया है। वॉल्टर फिर अपने लैब में जाकर कुकिंग करने लगता है। जब वॉल्टर घर आता है तो स्काइलर और लॉयर, एक लॉयर होता है, तो वो सब अब कार वॉश बाय करने वाले होते हैं। स्काइलर डर रही होती है कि हमें इतना बड़ा स्टेप लेना चाहिए या नहीं, पर वॉल्टर फिर साइन कर देता है। वॉल्टर उससे पूछता है कि तुम्हें कैसे लग रहा है। स्काइलर डर रही होती है और उसे नर्वस लग रहा होता है। वॉल्टर बोलता है कि सब ठीक हो जाएगा। फिर वो सेलिब्रेशन करने के लिए वाइन निकाल रहे होते हैं। तभी वॉल्टर ने स्काइलर को एक मैसेज छोड़ा होता है। जब वो गस से मिलने जा रहा होता है तब वो उनके लिए एक मैसेज छोड़ता है और बोलता है कि मुझे तुम्हारी याद आई और मैं तुमसे और फैमिली से बहुत ही प्यार करता हूँ। फिर ये मैसेज सुनकर वो दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। तब वो दोनों बेड में होते हैं, तब वॉल्टर जूनियर भी वहाँ आता है। वॉल्टर जूनियर को पता चल जाता है कि क्या चल रहा है। फिर स्काइलर वॉल्टर से बोलती है कि अब तुम्हें यहाँ फिर से रहना चाहिए, इससे जो कन्फ्यूजन होगी वो किसी को भी नहीं होगी और ये अच्छी स्टोरी भी बनेगी। फिर वॉल्टर का अलार्म बज जाता है, उसे फिर से वर्क के लिए जाना होता है, तो वो कुछ भी न बताए चला जाता है। वॉल्टर अकेला ही लैब में काम कर रहा होता है, पर बहुत सारी चीज़ें उसे करनी नहीं आती, तो उससे एक ड्रम गिर जाता है और वो बहुत ही चिढ़ जाता है और कैमरे को देखकर बोलता है कि ये एक लोग का काम नहीं है। फिर उसके हेल्प के लिए और एक आदमी गस भेज देता है। जब वो जब Mike और जेसी लास्ट ड्रॉप पे जाते हैं पैसे लेने के लिए, जेसी अपने कार में ही होता है, तब उसे मिरर से दिखता है कि दो लोग उसके पास आ रहे हैं, एक के पास Shotgun है और उनसे उन पर वो हमला करने वाले हैं। फिर वो गाड़ी स्टार्ट करता है और उसे कुचल देता है।
फिर वो दूसरे आदमी को भी गाड़ी से उड़ाता है और फिर वहाँ से चला जाता है। Mike ये सब देखता है और वो जो दो लोग होते हैं तो वो जेसी का पीछा करते हैं। फिर Mike अपने लिए कार बुलवा रहा होता है, पर फिर जेसी वहाँ आ जाता है। फिर वो उसे बोलता है कि कैसे उसने उन दो लोगों को पछाड़ दिया। फिर Mike एक प्राउड ग्रैंड डैड की तरह उसे बोलता है कि मैंने सब देखा था। जेसी को फिर वो कार में ही स्मोक करने देता है। प्रीवियस सीन में वो उसे अलाउ नहीं करता, पर वो अब अलाउ कर रहा होता है। नेक्स्ट दिन वॉल्टर वॉल्टर जूनियर को कॉफ़ी वगैरह सर्व कर रहा होता है तो वॉल्टर जूनियर उसे बोलता है कि तुम थर्सडे को मूव इन करने वाले हो, तो वो उसे कुछ भी नहीं बोलता। वॉल्टर जूनियर के पास बेनिकी का कप होता है, यानी कि टेड का जो कप होता है वो उसके पास होता है। वॉल्टर को फिर से गुस्सा आ जाता है। जब वॉल्टर काम पर पहुंचता है तो जेसी वहाँ आइस ब्रेक कर रहा होता है, यानी कि मैथ को वो ब्रेक कर रहा होता है। फिर वॉल्टर उससे पूछता है कि तुम Mike के साथ क्या कर रहे थे, तो जेसी उसे बताता है कि हम पैसों की ड्रॉप उठा रहे थे और मैं Mike को गार्ड कर रहा था। वॉल्टर को भरोसा नहीं होता। फिर जेसी उसे बोलता है कि मैंने उसे दो लोगों से बचाया। फिर जेसी उसे बोलता है कि मैं और Mike फिर से आज मिलने वाले हैं, अब मुझे दो जॉब्स हैं। फिर हमें गस लॉस पोलोस से निकलता हुआ दिखता है और वो Mike के साथ गाड़ी में आकर बैठ जाता है। Mike उसे बोलता है कि जैसे तुमने प्लान किया था वैसे ही सब हुआ, यानी कि जेसी को ड्रॉप पर ले जाना और वो दो आदमी उनको जो हमला करने वाले थे वो भी सब प्लान था गस का। इससे वो जेसी की जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है वो बढ़ाना चाहता था। Mike उसे बोलता है कि मुझे क्वेश्चन है पर मैं वो पूछने वाला नहीं। हमारा प्लान सक्सेसफुल हुआ और जेसी सच में हीरो है। फिर वॉल्टर फैमिली और हैंक फैमिली सब डिनर कर रहे होते हैं। स्काइलर हैंक को सब कार वॉश के बारे में बता रही होती है। वॉल्टर बहुत सारी वाइन पी रहा होता है। उसकी वाइन की बोतल ख़त्म हो जाती है तो वो फिर से जाकर और एक वाइन की बोतल लेकर आता है। फिर वॉल्टर जूनियर हैंक से पूछता है कि तुमने मुझे वो डांस दिखाया था, वो जो डांस होता है गेल का, उसी के बारे में वो पूछ रहा होता है। बोलता है कि वो एक बड़ा कैरेक्टर था, वो एक जीनियस था, वो जिस तरह से काम करता था उससे पता चलता था कि वो एक रियल कैरेक्टर था। उसकी प्रेस सुनकर वॉल्टर को बुरा लग रहा होता है क्योंकि एक्चुअल में वो जो सब वर्क होता है वो वॉल्टर का होता है। फिर वॉल्टर उसे बताता है कि जीनियस मुझे ये तो नहीं लगता, उसके नोटबुक जब मैंने देखी तो मुझे एक कॉपी की तरह लगी। मैं एक टीचर हूँ इसलिए मुझे पता है कि कॉपी क्या होती है और एक्चुअल जो लिखा होता है वो क्या होता है। वॉल्टर उसे बोलता है कि तुम जिसे ढूंढ रहे हो मुझे लगता है वो अभी भी वही है और वो काम कर रहा है। हैंक फिर अब फिर से शक करने लग जाता है। हैंक फिर से अब केस में लग जाता है। इस दिन वो अपने फ्रेंड से जो सब फाइल्स होती है वो मांग लेता है। फिर से वो केस का काम करने में लग जाता है। जब वो सब देख रहा होता है तब गेल के घर पर लॉस पोलोस का उसे एक रैपर दिखता है। फिर उसे शक जाता है कि गेल वीगन था और उसके पास फ्राइड चिकन के लिए लॉस पोलोस का रैपर क्यों? तो यहाँ उसे एक लीड मिल जाती है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।